हेलो फ्रेंट्स तो पहले आपका बहुत बहुत सवागत है दोस्तो आज के वीडियो बहुत ही खास होने वाला उन लड़कों के लिए जो टेक्निकली में कुछ कर रखे हैं लाइक आई टी डिप्लोमा या डिग्री डिग्री में हो सकते हैं आपने बी बीटेक कुछ भी किया हो लाइक मेकानिकल इलेक्टिकल इलेक्ट्रॉनिक कुछ भी किया है आपने बड़ दोस्तो आपको बता दूं कि यदि आप इलेक्टिकल इलेक्ट्रॉनिक है तो आप मेंटेनेंस में जाओगे और आप मेकानिकल से हो तो आप प्रोडक्शन में आ सकते हो क्वाल्टी में आ चाहते हो आटोंवाइल की तो मैं आपको बता दू कि यहां पर जो होते हैं मसीन साप में सबसे ज़्यादा गुरूथ होती है दोस्तों क्योंकि यहां पर इसके लड़कों की जुरूथ होती है और दोस्तों बताओं कि आप 10th 12th भी हो और यदि आप सींसी का काम सीख लेते हो तब भी आपकी सेलरी में आपकी पोश्ट में काफी ज़्यादा इंक्रिमेंट देखने को मिलेगा बड़ दोस्तों आपको बताओं कि क्वालिफिकेशन आपकी जितनी ज़्यादा होती है उसके पोश्ट दे जाती है आपके एक एक स्पिरियंस लेवल के बाद यसे आप जुनियर इंजैनियर फिन पोश्ट तक आप जा सकते हो बड़ दोस्ते आपने डिप्लोम ऑब्लेंजर भी बन सकते हो लेकिन आपको में मता दूआ अपने बी बीटे कर लगा तो आपको भी से कोर्श कर लिखा आपने भी मैनेजर से भी ज्यादा येचर दी लेवल तक भी क्वाल्टी इंजिनियर बन सकते हो तो आप अपने डिप्लोमा डिगरी किया है और फ्रेसर अरो ट्रेनिंग लेना चाहते है तो कोई कोई दिक्कत नहीं कंपरी में जाओगे तब हहां पर आपको दोस्ते इतना जाता सिखाने अप सीख नहीं पाहुगे आप एक दो सब्सक्राइब काम करका experience certificate तो ले लोगे और यह आपके पास पैसा नहीं है तो आप certificate ले लो, काम करो पैसा कमा लो उसके बाद आप 6 मंद का CNC का course कर लो CNC का मासन टूल लूम से कर सकते हो या प्राइबेट संस्ता हो है जैसे पूरे में इंदोर में जो भी है वहां से आप कर सकते हो CNC का फूल फाम होता है दोस्तो computer numeric control यह जो है जो है जो भी machine होती है जैसे आप देखते हो जो बाइक होती है बाइक जिंजन के पार्ट होते हैं वो बनते है CNC machine के थूर कंप्यूटर numeric control के थूर और दोस्तो पहले late machine के थूर बनते थे late machine जो होती थी उसके थूर बना जाता था मेनुवली तो manpower की काफी demand होते थी लेकिन दोस्तो अब machine साब जब से आया है हाँ पर computer numeric control के थूर time के साथ upgrade नहीं करोगे तो आपकी जो salary है आप salary की increment सोचिए भी मत क्योंकि जो company में यदि आप skilled person हो तो आपकी salary उसके recording लगाई जाती है आपकी salary वे अच्छी खास इस देखने को मिल जाती है लाइक यदि आप CNC operator के काम भले कर रहे हैं यदि अपने CNC course किया है आपको programming आती है तो दोस्तो आज नहीं तो कल है यदि आपको एक साल दूसरा experience हो जाता है यदि आपने CNC में आपने कर लखा है cam software भी किया है आपने Dell cam master cam ऐसे software कर रखे हैं तो आपको coding knowledge particular हो जाता है आप designing को understanding कर लेते हो और दोस्तो आप designing को देखकर आप उसके according code create कर सकते हो और उसके according आप machine से part बनवा सकते हो तो आप CNC course कर लेते हो particular तो आपको मैं बता दू कि 100% में से आपको 70% chances से जाब मिलने के और दोस्तों आप automation किसी भी industry में चले जाओ आपको salary जो है 15,000 से 17,000 के भीच में रहेगी शुरू में बट एक साल दो साल की experience कर लेते हो 35,000 आपको salary देखने को मिलेगी किसी भी automation industry में बट दोस्तों company या HR आपको जब interview लेगा तो आप यह नहीं बताएगा कि आपको कितना देन यह तो वहाँ पर देखेंगे कि आप उसको सही कर पाते हो यग नहीं कर पाते हो यदि आप सही कर लेते हो दोस्तों तो वहाँ पर आपको h supervisor या line in charge आपको रख दे जाता है अपरेटर जो लड़की पढ़े लिखे होते है आई टाई डिप्लोमा और उनकी पास skill नहीं होती है जैसे मैंने आपको बता है कि आपके पास skill नहीं है भले experience हो जाता है तो दोस्तों आपको industry पैसा भी यादा नहीं देखी आपको operator में हमेशा रखेगी और आपको growth भी कम होगा यदि आपने programming कर लेते हो coding का काम कर लेते हो सीख लेते चीजें तो फिर आप दोस्तों अपन पोस्ट में भी growth देखने को मिलती है लाइक यदि आपने बी बीटे गया है तो आप manager होडी तक भी पहुंच सकते हो एक बार यदि carrier की growth चालो गई लाइक आप operator से supervisor बन गए सुपर वाइजर से आप engineer बन जाते हो इसके बाद आप प्लांटेट तक भी बन सकते हो यदि आप production लाइन में हो यदि आप quality में हो या maintenance में हो तो तो बन सकते हो यदि आप आप सुपर वाइजर तक बन सकते हो दूस्तों आप यह चोडी बन सकते हो यदि आपने डिप्लोमा किया है या फिर आपके skill और आपकी experience पर करता है और company कितनी बड़ी है उस पर depend करता है चोटी company है तो आप बन जाओंगे बहुत आसानी से लेकिन बड़ी company है तो फिर वहाँ पा थोड़ टाइम लगता है और टाइम के बाद आपकी growth देखने को मिलती है और आपको skill to matter करता ही है क्योंकि बड़ी company है skilled person को हाइर करती है campus होता है skill person को ही रखा जाता है तो दोस्तों आपको यह course कर लेना चाहिए CNC का जो है जाता है आपको सिखा जाता कैसे बना जाता है उसके बाद वही code को लाकर जस्ट आपको फिच करी मजू मसीन होती है company उन पर डाल दिया जाता है और फिर वह काम करते हैं अपना code काम करते हैं और आपको बस खड़े होका अपना product को देखना होता है अंदर सीसर लगे होते है मसीन पर बाहर से देख रहे होते हो सब कुछ complete होने के बाद दोस्तो पार्ट रेडियो ने बाद आपको quality में जाकर आप खुछ चेक कर सकते हो तो थैंक्यू चैनल विजिट करने के लिए सायद आई होप आपको समझ में आए और सियंसी कोर्स क्यों करना चाहिए और सियंसी जैंक्यो पार्ट रेडियो और सियंसी विए सियंसी को राद आपको रवे सायद पार्ट आपको स दॉते हो सायद है